अगर आप अपना वज़न कम करने की सोच रहे हैं तो अपनी डाइट में चौलाई शामिल कीजिए। ये बहुत ही फ़ायदेमंद साग है। इसको आप सब्ज़ी बनाकर खा सकते हैं, दाल में डालकर खा सकते हैं। इससे बनी दाल भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
चौराई की एकदम टेस्टी टेस्टी दाल बनाने के लिए हमने चौराई को धुल करके ले लिया है। इसका पानी पूरी तरीके से निकल जाए तब हम इसको काटेंगे। इसकी मोटी डंडियाँ हटा देंगे और जो मुलायम मुलायम से पत्ते हैं इन्हीं को हमें काट करके लेना है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद पत्तियाँ होती हैं। अगर आप इन पत्तियों को हमें एकदम बारीक काट लेना है, जितना बारीक आप इसे काट सकते हैं उतना बारीक काट लें। और इसे हमें दो तीन मुट्ठी के करीब काटना है। जितनी दाल आप बनाना चाहते हैं कम ज़्यादा उस हिसाब से इन पत्तियों को काट करके ले सकते हैं। तीन मुट्ठी चौराई को हमने एकदम बारीक काट कर ले लिया है। इसे हम बनाएँगे तुअर दाल में। तुअर दाल यानी कि अरहर की दाल, आप चाहें तो इसे चने की दाल में बना सकते हैं। ये दाल हमने धुल करके ले लिया है। प्रेशर कुकर में डालेंगे और पानी डालेंगे। दो तीन ग्लास के करीब पानी डालेंगे और इन पत्तियों को डाल देंगे। बिल्कुल जैसे पालक की दाल बनाते हैं उसी तरीके से हमें बनाना है। इसमें हम नमक डालेंगे स्वादानुसार, हल्दी डालेंगे एक चम्मच। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएँगे और इसे पकने के लिए रख देंगे। दो तीन सीटी आने तक इसे अच्छे से पका लें। तीन सीटी में ये दाल बहुत ही अच्छे से पक जाएगी। तीन सीटी आने के बाद पाँच मिनट बाद हम इसे खोलकर चेक करेंगे। पाँच मिनट बाद इसे हम खोलकर चेक कर लेते हैं। ये दाल बहुत ही अच्छे से पक गई है, ना बहुत ज़्यादा पतली है ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, एकदम परफेक्ट बनी हुई है। इसे हम पलट लेते हैं एक बर्तन में, इसे हम ढक देते हैं। तब तक हम तड़का तैयार कर लेते हैं। दाल तो बहुत ही अच्छी बनी है, देखने में इसका कलर बहुत ही अच्छा है और ये टेस्टी भी बहुत ही ज़्यादा लगती है। तड़का हम सरसों के तेल में लगाएँगे। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हो उसे गर्म कर लें। इसमें जीरा का तड़का लगाएँगे, ये चटकने लगे तब हम इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे। हींग से महक और टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो हींग ज़रूर डालें क्योंकि इससे सौंधापन बढ़ जाता है और दाल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। कटी हुई लहसुन डालेंगे। लहसुन थोड़ी ज़्यादा मात्रा में डालना है, इससे सौंधापन आता है। थोड़ी सी अदरक ग्रेट करके लिया है, इसको भी डाल देते हैं। इसे हल्का सा सुनहरा करना है, एकदम लो फ्लेम पर इसे पकाएं, नहीं तो ये जल जाएगी। साथ ही हम मिर्ची डाल देंगे। एक हरी मिर्ची मैंने काट कर लिया है। अगर आप दाल को तीखा करना चाहते हैं तो दो मिर्ची डाल सकते हैं या आप पिसी लाल मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन एक मिर्ची काफ़ी है। इसको हमने हल्का सा सुनहरा कर लिया। अब हम इसमें दो साबुत लाल मिर्च डालेंगे। इससे दाल देखने में काफ़ी अच्छी लगेगी। और ये मिर्ची हमें बाद में ही डालना, अगर पहले डाल देंगे तो ये ना जल के स्वाहा हो जाएगी, तो इसे बाद में डालिए ताकि ये जले नहीं। तड़का तैयार है, इसको हम डाल देते हैं दाल में और इसको अच्छे से मिलाएं, गर्मा गर्म सर्व करें। ये एकदम सौंधी सौंधी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद ये दाल बन गई है। इसे आप रोटी या चावल के साथ खाएं, जिससे आपको खाना पसंद हो उसके साथ खा सकते हैं। ये दाल एकदम सौंधी सौंधी सी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। जब कभी आप तुअर की दाल एक जैसे बना बना कर खा खा करके बोर हो जाएं तो आप अलग तरीके से ऐसी दाल बनाकर ट्राई कर सकते हैं। और वज़न कम करना चाहते हैं तो हफ्ते में दो तीन बार ऐसी दाल बना करके खाएँ। चौराई की दाल का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही टेस्टी टेस्टी एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।